हेलो फ्रेंड्स आयम फ्रॉम पाठक ट्युट्योरियल तो बच्चों कहां पर पड़ रहे थे बेस्थियोरम जैसे कि मैंने बताया था अब हम कोशन को डिल करेंगे तो आज एक कोशन की तरफ चलते हैं 83rd कोशन देखिए इसमें लिखा है आप एक बार नोट भी कर सकते हैं 83rd कोशन देखिए अफ्रेक्टर है थ्री मशीन आव स Peng खाल कर नोटी घर रे डिला है tus एम स्फटे लाग spirit 없습니다 रस्थिए बच्चि़ लॉट देखिए बल्ति म्ड्गोईध कि centres private ओ्र दोट आपर संट ड्र संट देखिए पोलतें b is random and is found defective what is the probability that this defective bolt has been produced by the machine X ? इसका कोशन का मतलब क्या है ? कोशन कहा रहा है एक factory है जिसमें 3 machine है पहली machine जो है 1,000 प्रोड्यूस कर रही है bolt दूसरी 2000 दूसरी 3000 तो कहा रहा है X जो है machine वो 1% defective produce कर रही है bolt और Y जो है 1.5% और Z जो है 2% तो कहा रहा है जब last day पूर जब day खतम होने के बाद उन्होंने एक bolt निकाली जो जतनी भी सबने produce कर थी पूरी machinery ने तो उसके बाद लिखा है कि इस found defective जो bolt चूज करी वो defective थी what is the probability that this defective bolt has been produced by the machine X कि वो जो defective bolt थी वो हमने X में से निकाली होगी तो अब देखिए हम पहले पहले produce करेंगे या फिर defective पहले निकल जाएगा पहले machine produce करेगी तब उसके बाद defective आईगे ठीक है तो हम पहले special event क्या होगी हमारी कि वो produce करेगा मतलब a1 is the event machine X produces 1000 बोल्ट और Y produces a2 is the event that Y produces 2000 बोल्ट and a3 is the event that machine Z producing 3000 बोल्ट फिर E is the event अब देखिए मैं इसको आपको solve करके बताता हूँ कैसे करना है ठीक है आईए देखिए student जिसे a1 is the event that bolt is manufactured by machine X कि वो जो पहली bolt जो है वो produce करी होगी X ने वो 1000 बोल्ट करी है और a2 event माल लेंगे कि बोल्ट जो produce करी है वो Y ने करी है 2000 a3 is the event that manufactured by machine Z 3000 ठीक है इसका अपना हम total कर देते है 1000, 2000, 3000 तो हमारी कितनी बोल्ट हो गई total यह हमारी हो गई 6000 ठीक है अब priority निकालनी है a1, a2, a3 की तो इनको total करके 6000 है तो machine X की priority क्या हो गई 1000 upon 6000 तो 300,000 कट गए तो 1 by 6 ठीक है और a2 की priority क्या होगी उसने 2000 करे है produce लेकिन total कितनी है 6000 तो 2000 by 6000 तो 2 by 6 और Z ने किया 3000, total कितनी है 6000 तो 3000 upon 6000 is equal to 3 by 6 ठीक है अब हमें बनानी है specific event specific event क्या हमारी कि वो जो बोल्ट produce करिया वो defective होगी एक बोल्ट हमने produce करने के बाद choose करिया है और वो defective होगी ठीक है देखिए दुआरा बतारों मैं पहले special event देखिए वो कह रहे कि defective bolt निका लिए उसमें तो defective bolt कब निकालेगा जब produce करेगी इसलिए हमारा special event क्या हो गया produce करना और specific event क्या हो गया defective bolt ठीक है तो E is the event that bolt is defective तो अब हम करेंगे P E by A1 E by A1 मतलब क्या हुआ कि जो defective bolt जो हमने choose करिया वो machine X में से करिया है और machine X में से करेंगे तो उसकी probability क्या होगी तो question में देखिए कि machine X जो है वो produce कितना करेगी 1% defective bolt करेगी ठीक है तो हमारा probability of E by A1 क्या होगा 1% of 1% हो जाएगा हमारा ठीक है और P E by A2 मतलब वो जो bolt थी और defective हुई होगी अगर produce करेगी machine Y ने तो उसकी probability क्या थी मतलब वो जो machine Y जो है अगर वो defective bolt produce करती है तो उसका था 1.5% करेगी तो 1.5 upon 100 ठीक है तो P E by A3 क्या होगा अब मतलब कि machine Z ने produce जो किया है और हमने उसमें से defective bolt निका लिया उसका था 2% defective bolt का ठीक है तो हमने 2 by 100 कर दिया अब कोशन में क्या बोल रहा है क्या निकालना है देखते है कोशन में कह रहा है What is the probability that this defective bolt has been produced by machine X ठीक है अब देखिए machine X की probability यहाँ पर क्या है A1 यहाँ पर A1 event बाने हमने उसे तो हम क्या करेंगे A1 by E मतलब machine X ने produce करा होगा वो defective bolt तो क्या करेंगे P A1 by E जिसका भी निकालना हो ना हमें जैसे machine X ने produce करा होगा यह बोल रहा है कोशन में तो उसको उपर रख देंगे और निचे अपन में E तो आए गई हर कोशन में ठीक है तो इसे हम अब value पुट कर देंगे सबकी तो यह हमारा आगया answer 1 by 10 थैंक यू पर लिस्निंग और वाचिंग दिस वीडियो I will try to solve all the question of this topic so please like, subscribe and share this video and if you have any doubt please comment and I will try to come soon with my new video